वेलकम बैक गाइज, आज हम पढ़ेंगे computer सीरीज का lecture 4, जिसमें हम पढ़ेंगे इनपुट और आउटपुट डिवाइसेस के बारे में। लास्ट lecture में हमने पढ़ा था मेमोरी के बारे में, और आपको बता दें कि यह computer सीरीज का हमारा complete कोर्स है, जिसमें हम पढ़ेंगे MPPSC mains paper थर्ड में जो यूनिट 4 है उसमें computer को मेंशन किया गया है, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। यह कोर्स MPPSC 2020 के नए सिलेबस के अकॉर्डिंग है, तो जो भी 2021 के लिए तैयारी कर रहे हैं वो इसे देख सकते हैं। तो गाइस रेडी हो जाइए, हम इस lecture में पढ़ेंगे इनपुट और आउटपुट डिवाइसेस के बारे में। Lecture स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारी इस वीडियो सीरीज को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें, अपने दोस्तों कलीग्स के साथ शेयर करें। यही छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो आपको हमको जोड़े रखती हैं, आपका साथ ही हमें मोटिवेट करता है, इसलिए आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। चलिए अब शुरू करते हैं आज का सेशन। इस lecture से पहले स्टार्टिंग में हम 3 lecture और बना चुके हैं, तो पहले आप उन lecture को देखें, फिर इस lecture को देखें, क्योंकि हम इसे सीरियल वाइज पढ़ेंगे, यानी कि जो हमारा सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग हम पढ़ेंगे और हमारा टेबल कंटेंट जो है उसके हिसाब से हम इसे पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। तो चलिए दोस्तों देखते हैं इनपुट और आउटपुट डिवाइसेस computer की क्या होती हैं। पहले हम डेफिनेशन देखेंगे इनपुट डिवाइसेस के बारे में, फिर देखेंगे आउटपुट डिवाइसेस के बारे में। चलिए दोस्तों देखते हैं इनपुट डिवाइसेस क्या होती हैं computer की। यह डिवाइसेस होती हैं जब हम किसी भी डेटा को या अपने किसी भी निर्देश को computer में स्टोर करवाते हैं तो उन्हें इनपुट की करवाया जाता है इनपुट डिवाइसेस के माध्यम से। यानी कि यदि सरल भाषा में इसे देखें, इसकी डेफिनेशन देखते हैं, इनपुट डिवाइसेस वे डिवाइसेस होती हैं जिनके द्वारा हम अपने डेटा या निर्देशों को computer में इनपुट कराते हैं। तो आपसे यदि डेफिनेशन पूछी जाती है इनपुट डिवाइसेस के बारे में तो आप लिख सकते हैं कि यह वे डिवाइसेस होती हैं जिनके द्वारा हम अपने डेटा या निर्देशों को computer में इनपुट कराते हैं। तो यह देखिए हमने डेफिनेशन इसके बारे में और देख लेते हैं दोस्तों। इनपुट डिवाइसेस computer तथा मानव के मध्य संपर्क की सुविधा प्रदान करते हैं। यानी कि आप जब computer को कोई कमांड देते हैं तो आपको एक माध्यम की जरूरत होती है जो कि आपके इनपुट डेटा को फीड करवा सके। जब भी आप computer में या कुछ, कुछ भी टाइप करते हैं, कोई भी चीज़ प्ले करते हैं, टाइप करते हैं, कुछ भी कार्य करते हैं, तो आपको ज़रूरत पड़ती है एक इनपुट डिवाइसेस की, जो कि काम करती है आपके और computer के बीच में एक माध्यम के रूप में, एक माध्यम बनती है वो आप दोनों के बीच में, जो कि इस कम्युनिकेशन कड़ी को जोड़ती है। यदि आपको कोई भी संपर्क करना है computer से तो आपको इनपुट डिवाइसेस की मदद तो लेनी ही पड़ेगी। यदि आप, जैसे कि ऐसे मानिए, आप कभी भी टाइप करते हैं कुछ या कुछ भी प्ले करते हैं, यूट्यूब खोलते हैं, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में कुछ भी टाइप करते हैं, तो आपको एक कमांड देनी होती है कि आप, जैसे आप की स्ट्रोक प्रेस करते हैं के के टाइप करवाना है, यदि आपको टी टाइप करवाना है, यदि आपको you type करवाना है, तो आप उसे कमांड दे रहे हैं, कीबोर्ड को कमांड दे रहे हैं, जो कि एक इनपुट डिवाइस है कीबोर्ड, उसको आप कमांड देंगे कि टाइप टी, टाइप के, तो वह उसको सीपीयू में भेजेगा और उस डेटा को फीड करवाएगा। फिर वह आउटपुट देगी डिस्प्ले पर, जो कि आपका टाइप कर देगी टी के यू, जो भी आप टाइप करवाते हैं। तो ये इनपुट डिवाइसेस computer और मानव के बीच मध्य संपर्क की सुविधा प्रदान करते हैं। एक एक ये माध्यम के रूप में होती हैं, जो कि हम computer और मानव के बीच में माध्यम का रूप लेती हैं। computer में कई इनपुट डिवाइसेस होते हैं। डिवाइसेस computer के मस्तिष्क को निर्देशित करती हैं। इसका वही मतलब है जो हमने अभी देखा, यानी कि यह सीपीयू तक डेटा को फीड करवाती हैं और निर्देशित करती हैं कि वह क्या करें। यानी कि जैसे कि आप प्ले करवाते हैं तो आप कोई भी डेटा को फीड करवाते हैं, आप कुछ भी प्ले करते हैं सॉन्ग वगैरह, तो आपको बत, आप उसे बताते हैं कि यह इसे क्या करना है, तो वह उसी चीज को सीपीयू में फीड करती है कि आपको प्रेस टी करना है, आपको यह सॉन्ग प्ले करना है, तो यह उसे निर्देश देती है कि सीपीयू को, को क्या करना है। तो सीपीयू उसी तरह काम करता है, वह वही काम करता है जो आप इनपुट देते हैं, और इनपुट देने का माध्यम होती है इनपुट डिवाइसेस। इनपुट डिवाइसेस के बारे में यदि आप एक बेहतर डेफिनेशन चाहते हैं तो वह ये होगी, इनपुट डिवाइसेस वह डिवाइसेस हैं जो हमारे निर्देशों या आदेशों को computer के मस्तिष्क, मस्तिष्क यानी सीपीयू तक पहुंचाती हैं। तो आपकी यह बेस्ट डेफिनेशन होगी। यदि आपसे वन लाइनर में पूछी जाती है डेफिनेशन तो आप लिख सकते हैं इनपुट डिवाइसेस वह डिवाइसेस होती हैं जो हमारे या किसी भी इंसान के निर्देश या आदेश को computer के मस्तिष्क यानी कि सीपीयू तक पहुंचाती हैं। अगला देखते हैं इनपुट डिवाइसेस के प्रकार कितने होते हैं। या कई प्रकार की इनपुट डिवाइसेस होती हैं computer में, जो कि होती हैं कीबोर्ड, माउस, जॉयस्टिक। जॉयस्टिक यानी कि आपने वीडियो गेम खेला होगा तो आपको पता होगा joystick, track ball, light pen, touch screen, digital camera, scanner, digitizer tablet. Digitizer tablet यानी कि जो आप नॉर्मल टैबलेट यूज करते हैं वही, bar code reader, O M R sheet, O C R, I M C R, A T M. लेकिन हम पढ़ेंगे इनमें से कुछ ही इनपुट डिवाइसेस के बारे में पढ़ेंगे। हम पढ़ेंगे कीबोर्ड, माउस, Touch screen, scanner, barcode reader, OMR, यह काफ़ी हो जाती हैं। इतनी ही इनपुट डिवाइसेस के बारे में हमें पढ़ना काफ़ी हो जाता है। यदि आपसे पूछा जाता है इनपुट डिवाइसेस के बारे में तो आप आस, आसान तरीके से इन्हें लिख सकेंगे। चलिए दोस्तों देखते हैं एक एक से सब इनपुट डिवाइसेस को देखते हैं। पहले देखेंगे हम कीबोर्ड को। कीबोर्ड क्या होता है? कीबोर्ड किसी भी टेक्स्ट या कैरेक्टर को इनपुट करने के लिए डिजाइन किया गया है। यानी कि अब आप कभी भी कुछ भी टाइप करते हैं computer में, यानी कि आपने प्रेस किया डब्ल्यू ई आर टी, तो वह एक आदेश दे रहा है, एक computer के सीपीयू में फीडबैक देगा। फीडबैक नहीं, वह आदेश देगा या निर्देश देगा कि आपको टाइप करना है डब्ल्यू ई आर टी, तो वह उसको इनपुट करवा देगा और सीपीयू उस डेटा को मॉनिटर पे भेजेगा, जो कि हमारा आउटपुट डिवाइसेस होती हैं। तो यह देखा हमने कि वह कैसे इनपुट करवाती हैं। कीबोर्ड में लगभग 108 कीज होती हैं। यदि आपसे पूछा जाता है computer में, computer के कीबोर्ड में कितनी कीज होती हैं, तो आप आंसर दे सकते हैं 108 कीज होती हैं। ऑलमोस्ट 108 होती हैं। अब तो खैर फंक्शन की ज़्यादा बढ़ गई हैं, तो कोई भी कीबोर्ड जो भी अलग ब्रांड का होता है उसमें अलग-अलग संख्या में कीज होती हैं। आपको लेकिन याद रखना है 108 अगर आपसे पूछा जाता है तो यही इसका आंसर होगा। कीबोर्ड में कई प्रकार की कुंजियां होती हैं, कई प्रकार की कीज होती हैं, जो कि होती हैं अल्फ़ाबेट यानी कि अक्षर या जो लेटर होते हैं, नंबर, नंबर जो होते हैं, सिंबल, सिंबल यानी कि हैश या डॉलर, परसेंटेज का सिंबल, फंक्शन कीज यानी कि जो आपको कीबोर्ड में दी होती हैं, जैसे कि एफ वन, एफ टू और जो की जाती हैं एफ ट्वेल्व तक। एरो की यानी कि लेफ्ट, राइट, अप, डाउन जो कीज होती हैं वो होती हैं एरो की। और कुछ विशेष प्रकार की की भी होती हैं जो कि अलग ब्रांड के कीबोर्ड अलग-अलग कीज देते हैं, जैसे कि कई देते हैं मल्टीमीडिया की देते हैं, कई सोशल मीडिया की देते हैं, तो वह की अलग-अलग कुछ विशेष प्रकार की होती हैं। आगे देखते हैं कीबोर्ड के बारे में संरचना देख लेते हैं। इसमें जो कीज होती हैं वो कैसी होती है। अल्फा न्यूमेरिक कीज क्या होती हैं? अल्फा न्यूमेरिक कीज होती हैं जो ए से जेड तक होती हैं और जीरो से नाइन तक होती हैं। यानी कि ए से जेड के बीच में जो भी अल्फाबेट होते हैं वह की होती हैं और जीरो से नाइन तक जो कीज होती हैं वह भी अल्फा न्यूमेरिक कीज होती हैं। न्यूमेरिक कीज क्या होती हैं यदि आपसे पूछा जाता है तो यह होती हैं जीरो से नाइन तक और गणितीय ऑपरेटर जो कि कैलकुलेशन में काम में आते हैं और एंटर की होती हैं। तो यह जीरो से नौ मैथमेटिकल ऑपरेटर और एंटर कीज होती हैं हमारी न्यूमेरिक कीपैड। अब देखते हैं फंक्शन कीज हमारी क्या होती हैं। फंक्शन कीज होती हैं एफ वन, एफ टू जो की जाती हैं हमारी एफ ट्वेल्व तक। आपको याद रखना है फंक्शन कीज क्या होती हैं।
फंक्शन कीज होती हैं F one, F two, F three, F ten, F eleven जो की जाती हैं एफ ट्वेल्व तक। आपको याद रखना है एफ वन से एफ ट्वेल्व तक फंक्शन की जाती हैं। अब देखते हैं special purpose keys. Special purpose keys में जैसे मैंने आपको बताया, इसमें आती हैं मल्टीमीडिया कीज, जो कि अलग-अलग ब्रांड के कीबोर्ड, अलग-अलग ब्रांड के जो कीबोर्ड होते हैं उनमें अलग-अलग स्पेशल कीज होती हैं। मॉडिफायर कीज क्या होती हैं? मॉडिफायर कीज होती हैं शिफ्ट, अल्ट, कंट्रोल और बाकी की जो कीज होती हैं शिफ्ट, अल्ट, कंट्रोल के अलावा वह होती हैं मॉडिफायर कीज। कर्सर कीज क्या होती हैं? कर्सर कीज होती हैं अप, डाउन, लेफ्ट, राइट, जो एरो साइन होते हैं वह होती हैं कर्सर कीज। आगे देखते हैं हम दोस्तों, अब देखते हैं हम कीबोर्ड के प्रकार कितने होते हैं। यदि आपसे पूछा जाता है कीबोर्ड के कितने प्रकार होते हैं तो यह होते हैं तीन प्रकार के। साधारण कीबोर्ड जो कि होता है हमारा नॉर्मल computer, फिर होता है तार रहित कीबोर्ड जो कि वायरलेस computer होता है, सॉरी वायरलेस कीबोर्ड होता है, और तीसरा होता है एर्गोनॉमिक कीबोर्ड जो कि एर्गोनॉमिक कीबोर्ड होता है। तो यह हमारे तीन प्रकार के कीबोर्ड होते हैं, याद रखना है आपको। आप इन जो भी मैं पढ़ा रहा हूँ, जो भी हमारा ये lecture में बताया जा रहा है, उसके नोट्स बनाते चलिएगा, ये आपको काफ़ी हेल्प करेंगे तैयारी करने में, रिवीजन करने में। तो आपको नोट्स बनाते चलना है। आगे देखते हैं दोस्तों, आगे हम पढ़ेंगे माउस के बारे में। माउस के बारे में देखते हैं यह कैसी इनपुट डिवाइस है। माउस सर्वाधिक प्रचलित पॉइंटर डिवाइस है। यह अगर आप computer लैपटॉप चलाते हैं तो आपको पता ही है computer लैपटॉप चलाना माउस के बिना पॉसिबल नहीं होता है। यह पॉइंटर डिवाइस होती है जो कि पॉइंट करती है कि आप उसे क्या निर्देश देना चाहते हैं, आप उससे क्या काम करवाना चाहते हैं। इसका प्रयोग चित्र या ग्राफिक्स को बनाने के साथ-साथ एक बटन भी दिया जाता है जो कि आपको मेन्यू पर क्लिक करने के लिए हेल्प करता है। लेफ्ट की होती है वह सिलेक्टर की होती है और राइट की होती है वह होती है आपकी मेन्यू की। तो आपको यह डेफिनेशन में आप लिख सकते हैं कि माउस जिसका प्रयोग चित्र या ग्राफिक्स बनाने के साथ-साथ मेन्यू पर क्लिक करने के लिए किया जाता है, माउस कहलाता है। तो माउस के बारे में आप यह डेफिनेशन लिख सकते हैं। यह आप देख रहे हैं माउस, माउस ऐसे दिखता है। आगे देखते हैं दोस्तों, इसकी सहायता से हम कीबोर्ड का प्रयोग किए बिना अपने पीसी को नियंत्रित कर सकते हैं। यानी कि यदि आपको कई काम करवाने होते हैं जो कि आपको कीबोर्ड से ही करवा सकते हैं, और कई काम ऐसे होते हैं जो कि आप माउस से ही करवा सकते हैं। यानी कि आपको कोई चीज़ ऐसे सिलेक्ट करनी है, कोई फाइल प्ले करनी है तो आपको माउस की ज़रूरत पड़ जाती है। यानी कि आप इसे पॉइंटर डिवाइस को यूज करना ही पड़ेगा यदि आप computer या लैपटॉप यूज करते हैं। आगे देखते हैं दोस्तों, माउस के कार्य देख लेते हैं, क्या-क्या कार्य होते हैं इसके। यह क्लिकिंग में हेल्प करता है, यह डबल क्लिक भी करता है। इसमें दो क्लिक क्लिक बटन होते हैं जो कि राइट और लेफ्ट होते हैं। इससे आप ड्रैगिंग भी कर सकते हैं और इससे आप स्क्रॉलिंग भी कर सकते हैं। स्क्रॉलिंग का मतलब होता है यानी कि आप पेज को अप डाउन करना हो तो आप माउस से कर सकते हैं। आगे देखते हैं दोस्तों, आगे हम पढ़ेंगे माउस के तीन प्रकार। माउस के तीन प्रकार होते हैं, मैकेनिकल, ऑप्टिकल और कॉर्डलेस माउस। यानी कि एक मैकेनिकल माउस होता है, एक ऑप्टिकल माउस होता है और एक होता है कॉर्डलेस माउस, जो कि आप वायरलेस माउस भी कह सकते हैं। अब अगली डिवाइस के बारे में देख लेते हैं दोस्तों, जो कि हमारी है लाइट पेन। यह भी एक इनपुट डिवाइस है। लाइट पेन का प्रयोग computer स्क्रीन पर कोई चित्र या ग्राफिक्स बनाने में किया जाता है। आपको याद रखना है, यदि आपसे पूछा जाता है कि लाइट पेन का प्रयोग क्यों किया जाता है, तो यह किसी भी चित्र या ग्राफिक्स को बनाने में किया जाता है। और यदि आप प्रेजेंटेशन देते हैं तो भी इसका यूज करते हैं। और आजकल तो यह एजुकेशन पर्पज के लिए भी यूज किया जाने लगा है, जो टीचर यूज करते हैं वह पेन होता है, लाइट पेन होता है। लाइट पेन में एक प्रकाश संवेदनशील कलम की तरह एक युक्ति होती है जो कि हेल्प करती है आपको कोई भी प्रेजेंटेशन प्रेजेंट करने में। लाइट पेन का प्रयोग ऑब्जेक्ट के चयन के लिए होता है। यह आप एक फंक्शन में या कैरेक्टरिस्टिक में लिख सकते हैं। यदि आप इसे डेफिनेशन में लिखना चाहें तो भी लिख सकते हैं। लाइट पेन का प्रयोग ऑब्जेक्ट के चयन के लिए भी किया जाता है। अगली डिवाइस के बारे में देखते हैं दोस्तों, जो कि आज की जो है हमारी टच स्क्रीन। टच स्क्रीन कैसे एक इनपुट डिवाइस है यह देख लेते हैं हम। टच स्क्रीन एक इनपुट डिवाइस है। इसमें एक डिस्प्ले होती है जिसकी सहायता से पॉइंटिंग हम कर सकते हैं, यानी कि जैसे आपको कोई फाइल खोलनी है या कुछ भी खोलना है, कोई ऐप खोलनी है, यूट्यूब खोलना है, तो यूजर उसे पॉइंटिंग डिवाइस के उपयोग में ले सकता है। यानी कि यदि आप पॉइंट करते हैं किसी भी जगह, ये आप उंगलियों से इसे पॉइंट कर सकते हैं, तो यदि आप पॉइंट करते हैं तो वह यह निर्देश देती है, आदेश देती है, उसके सीपीयू तक पहुंचाती है आदेश को, और वह उसे काम करने को बोलती है, यानी कि उसे एक निर्देश देती है कि आपको यह करना है। यदि आप उसे पॉइंट करवाते हैं किसी फाइल पे, यानी कि आपने फाइल पावर पॉइंट ओपन करवाते हैं, तो आप जैसे ही पावर पॉइंट पर क्लिक करेंगे तो वह एक निर्देश भेजेगी सीपीयू तक कि आपको यह निर्देश दिया जाता है कि पावर पॉइंट को ओपन करो, तो वह ओपन हो जाएगा, पावर पॉइंट ओपन हो जाएगा। तो वह किसी भी ऑब्जेक्ट को चयन करने के लिए हेल्प की जाती है। टच स्क्रीन का यूज आजकल आप करते ही हैं, जो कि आप मोबाइल यूज करते होंगे, कई लैपटॉप भी यूज करते हैं, टैबलेट का भी यूज किया जाता है। जब भी आप किसी आ, किसी भी ऑब्जेक्ट को या किसी भी फ़ाइल को सिलेक्ट करते हैं, उसे ओपन करते हैं तो वह आपकी आ जाती है इनपुट डिवाइस में। यानी कि आप उसे पॉइंट कर रहे हैं, निर्देश दे रहे हैं, जो कि उसे सीपीयू तक पहुँचाने में मदद करेगी और फिर उसका आउटपुट आपको मिलेगा। तो यह टच स्क्रीन हमारी हो जाती है इनपुट डिवाइस। यह देखा हमने टच स्क्रीन के बारे में। अगली डिवाइस देखते हैं दोस्तों, जो कि हमारी है बारकोड रीडर। बारकोड रीडर में आप क्या करते हैं, जब भी आप कोई प्रोडक्ट खरीदते होंगे तो आपने देखा होगा हर प्रोडक्ट के ऊपर एक बारकोड होता है। बारकोड काम में आता है उस डिवाइस, उस जो भी प्रोडक्ट आप लेते हैं उसके बारे में पूरी वह जानकारी रखता है। अब तो पेमेंट के लिए भी यूज किया जाने लगा है, जैसे कि आप बारकोड स्कैन करते हैं तो आपको पेमेंट ऑप्शन मिल जाता है उसके द्वारा। तो यह किसी भी प्रोडक्ट के ऊपर छपा हुआ होता है, जो कि बारकोड रीडर के द्वारा आप इसे पढ़ सकते हैं। यानी कि आपको एक रीडर की ज़रूरत पड़ती है, बारकोड रीडर की, जो केवल बारकोड पढ़ता है। उसके द्वारा आप किसी भी जो भी उस प्रोडक्ट की डिटेल होती है उसको एक्सेस कर सकते हैं। यदि आपने कभी मॉल में शॉपिंग की हो तो आपको पता होगा कि बारकोड रीडर क्या होता है। जो भी हम जब भी हम चेकआउट करते हैं या बिल बनवाते हैं तो फिर आ, हमारी जो भी प्रोडक्ट होते हैं उनको स्कैन किया जाता है। स्कैन कैसे किया जाता है? स्कैन किया जाता है बारकोड से। जैसा आप ये देख रहे हैं ऐसा होता है हमारा बारकोड किसी भी प्रोडक्ट का, उसे स्कैन किया जाता है। उसके माध्यम से वह एक्सेस करता है उसकी सारी डिटेल की प्रोडक्ट क्या है, किस ब्रांड का है, क्या उसकी कैपेसिटी है या किस आ, क्या उसकी प्राइस है, सारी डिटेल को एक्सेस करता है। तो यह बारकोड रीडर हमारे हेल्प आ, हेल्प आता है, जो कि काम करता है बारकोड को पढ़ने में। आपको याद रखना है, यदि आपसे पूछा जाता है कि यदि आपसे आपसे ऐसे भी पूछा जा सकता है, आपसे pre में एक क्वेश्चन में दिया जा सकता है, आपसे पूछ लिया जाएगा इनमें से इनपुट डिवाइसेस बताइए, मॉनिटर, प्रिंट प्रिंटर, प्रोजेक्टर और बारकोड रीडर। तो आप क्या करेंगे, आप लगाएँगे बारकोड रीडर पे टिक करेंगे कि यह है इनपुट डिवाइस और बाकी की जो है वह है आउटपुट डिवाइस। तो यह देखा हमने बारकोड रीडर के बारे में। अगली डिवाइस के बारे में देखते हैं दोस्तों, जो कि है हमारी स्कैनर। स्कैनर को आपने देखा ही होगा, जब भी आप कोई भी डेटा को computer में फीड करवाते हैं, यदि आप अपनी मार्कशीट या कोई भी फॉर्म होता है उसे आप फीड करवाते हैं, यदि आपने कभी फॉर्म कोई फिलअप करवाया हो किसी भी शॉप पर या खुद किया हो, तो आपको ज़रूरत पड़ती है एक स्कैनर की। यदि आप कोई भी इमेज या फिर कोई भी फ़ाइल, जैसे कि आपकी मार्कशीट मान लेते हैं, यदि आप उसे अपने computer में फ़ीड करवाते हैं तो आपको ज़रूरत पड़ती है स्कैनर की, जो किसी भी पेज पर बनी आकृति या लिखित सूचना को सीधे computer में इनपुट करा देता है। और इसकी एक लाभ यह होता है, इसका एक एडवांटेज होता है कि इससे आपको टाइप नहीं करना पड़ता, यानी यानी कि आप यदि स्कैनर पे अपनी मार्कशीट रख देते हैं और उसकी, उसे स्कैन कर लेते हैं तो आपको कुछ भी नहीं करना पड़ेगा, आपकी वो पूरी मार्कशीट आपके computer में फ़ीड हो जाएगी। तो स्कैनर क्या, स्कैनर के बारे में एक बार फिर से देख लेते हैं डेफिनेशन क्या है। स्कैनर एक इनपुट डिवाइस है, यह computer में किसी भी पेज पर बनी आकृति या लिखित सूचना को सीधे computer में इनपुट करवाते हैं। और इसका एक एडवांटेज है कि यह यूजर को सूचना टाइप नहीं करवाना पड़ती है, यानी कि आप जो भी यूजर है उसे कोई भी सूचना टाइप नहीं करनी पड़ेगी, उसे कोई भी इंफॉर्मेशन टाइप नहीं करनी पड़ेगी। यह देखा हमने स्कैनर के बारे में। अगली डिवाइस के बारे में देखते हैं दोस्तों, जो कि है हमारी O M R. O M R sheet आप जानते ही होंगे, यदि आप PSC की तैयारी कर रहे हैं तो आपको pre में मिलेगी ओ एम आर सीट, यानी कि pre में जो दो पेपर होते हैं आपको उसमें दी जाती है ओ एम आर सीट, और ओ एम आर रीडर जो होता है वह ओ एम आर सीट को पढ़ता है। तो इसके बारे में हम देख लेते हैं ओ एम आर रीडर और ओ एम आर सीट क्या होती है। ओ एम आर रीडर या ऑप्टिकल मार्क रीडर, यह इसका फुल फॉर्म है। ओ एम आर का ऑप्टिकल मार्क रीडर एक फुल फॉर्म है। यह एक डिवाइस है जो किसी भी कागज या पेंसिल पर पेन के चिन्ह की उपस्थिति, पेन या पेंसिल आप मान सकते हैं, दोनों के पेन चिन्ह की उपस्थिति और अनुपस्थिति को जांचता है। यानी कि आप जब भी पेपर देंगे pre का और कोई एक, एक कोई भी ऑप्शन सिलेक्ट करते हैं, उसे फिल करते हैं, तो वह जांचता है कि कौन सा फिल है और कौन सा अनफिल है। यदि आप दो ऑप्शन फिल कर देते हैं तो वह दो फिल भी जांचेगा और दो जो फिल नहीं किए हैं, यानी कि जो आपने दो सर्कल भर दिए हैं और जो दो नहीं भरे हैं, वह चारों को एक एक से चेक करेगा। यानी कि जो आपने भर चुके हैं वो उन्हें तो चेक करेगा ही करेगा, और जो आपने नहीं भरे हैं वह भी वह चेक करेगा। तो यह होता है ओ एम आर रीडर। हमने देखा ओ एम आर सीट के बारे में भी। इसमें चिन्हित कागज पर प्रकाश डाला जाता है, यानी कि जो भी आपकी ओ एम आर सीट होती है उस पर लाइट डाली जाती है, लाइट रिफ्लेक्ट होती है और वह परावर्तित प्रकाश को जांचने में हेल्प करती है, जो कि हमारा ऑप्टिकल मार्क रीडर हेल्प करता है परावर्तित प्रकाश को जांचने में। तो यह देखा हमने ओ एम आर सीट के बारे में और ओ एम आर रीडर के बारे में।
अगला देखते हैं दोस्तों, अब हम देखेंगे जो भी हमने पढ़ा है, यह हमारी इनपुट डिवाइसेस हैं। आपको फिर से दिखा देते हैं। OMR के बारे में हमने पढ़ा, स्कैनर के बारे में हमने पढ़ा, बारकोड रीडर के बारे में पढ़ा, टच स्क्रीन के बारे में पढ़ा, लाइट पेन के बारे में पढ़ा और हमने पढ़ा माउस के बारे में और कीबोर्ड के बारे में। तो इतनी हमारी डिवाइसेस हो जाती हैं जो कि इनपुट डिवाइसेस होती हैं। और भी डिवाइसेस इनपुट डिवाइसेस के यूज में आई ली जाती हैं, लेकिन ये जो हमने पढ़ी हैं यह एग्जाम पॉइंट से मेन डिवाइसेस हैं जो आपसे पूछी जा सकती हैं। तो आपको बस इतनी डिवाइसेस के बारे में याद रखना है, आपको इनफ होगा। आपसे ये आपको यहीं से क्वेश्चन मिलेंगे, आप आसानी से आंसर दे सकेंगे यदि आपसे इनपुट डिवाइसेस के बारे में पूछा जाता है। आपसे फिर से रिक्वेस्ट है कि आपको जो भी बताया जा रहा है बस उसके नोट्स बनाते चलिएगा, क्योंकि ये आपको हेल्प करेंगे रिवीजन करने में। और आपसे एक और रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को दूसरी बार भी देख, देखिएगा। तीन दिनों के बाद, तीन से चार दिनों के बाद इस वीडियो को दोबारा देखिएगा, जिससे कि आपको हेल्प होगी आप अपने माइंड में ऐसे डेटा को फीड करने में, यानी कि आप रिमेंबर करने, आप इसको आसानी से रिमेंबर कर सकते हैं यदि आप इस वीडियो को दोबारा देखते हैं तो। अब हम देख लेते हैं सब सरल शब्दों में एक बार रिवीजन कर लेते हैं जो भी हमने इनपुट डिवाइसेस के बारे में पढ़ा है। इनपुट डिवाइसेस वह डिवाइसेस होती हैं जिनके द्वारा हम अपने डेटा या निर्देश को computer में इनपुट करवाते हैं। जो भी हमारे निर्देश होते हैं या जो भी हमारा डेटा होता है वह computer में इनपुट करवाते हैं हम इनपुट डिवाइसेस के माध्यम से। इनपुट डिवाइसेस computer तथा मानव के मध्य संपर्क की सुविधा प्रदान करते हैं, यानी कि इनपुट डिवाइसेस एक माध्यम होती हैं computer और मानव को एक दूसरे से कम्युनिकेट करने में। ऑप्टिकल मार्क रीडर के बारे में हमने पढ़ा, यह कागज पर पेंसिल या पेन के मार्क मार्क यानी कि चिन्ह की उपस्थिति या अनुपस्थिति को जांचता है। तो यह देखिए हमने सरल शब्दों में यह हमने देख ली जो भी हमने डेफिनेशन पढ़ी है पहले, और बाकी की हम जो भी इनपुट डिवाइसेस हैं वह इसीलिए नहीं पढ़ रहे हैं क्योंकि वह इतनी यूज में नहीं ली जाती हैं, वह प्रैक्टिकली यूज में नहीं ली जाती हैं। अब आगे हम पढ़ेंगे आउटपुट डिवाइसेस के बारे में। उससे पहले आप नोट्स बना लीजिएगा इन इनपुट डिवाइसेस के बारे में। आउटपुट डिवाइसेस के बारे में पढ़ते हैं। आउटपुट डिवाइसेस क्या होती हैं तो देखते हैं दोस्तों आउटपुट डिवाइसेस की डेफिनेशन क्या होती है। What is output devices? Output devices hardware का एक अवयव है। अवयव यानी कि एक रूप है, आप मान सकते हैं एक रूप है आउटपुट डिवाइसेस, जो computer का मुख्य भौतिक भाग है और जिसे छुआ जा सकता है। छुआ तो इनपुट डिवाइसेस को भी जा सकता है, हालांकि आप उन्हें भी इनपुट डिवाइसेस को भी छू सकते हैं, आप माउस को भी छू सकते हैं, कीबोर्ड को भी छू सकते हैं, OMR रीडर को छू सकते हैं, स्कैनर को छू सकते हैं, और आप आउटपुट डिवाइसेस को भी छू सकते हैं जो कि आपकी होती हैं मॉनिटर, प्रोजेक्टर, स्पीकर, तो आप दोनों को छू सकते हैं। यह भौतिक भाग होती है computer का। तो आउटपुट डिवाइसेस के बारे में एक शॉर्ट में डिटेल देखें, अगर हम आपसे पूछी जाती है वन लाइन डेफिनेशन यदि आपसे पूछी जाती है, जो कि आपको तीन नंबर के आंसर को हेल्प, आंसर को लिखने में हेल्प करेगी। आपसे यदि पूछी जाती है वन लाइनर डेफिनेशन तो आप लिख सकते हैं वे उपकरण जिनके द्वारा computer से प्राप्त परिणामों, परिणामों यानी कि रिजल्ट, रिजल्ट को प्राप्त करने में हेल्प करती हैं आउटपुट डिवाइसेस कहलाती हैं। यानी कि आप जो भी रिजल्ट आप पाना चाहते हैं, यानी कि आप जो भी उपकरण या जिनके माध्यम से computer से जो भी रिजल्ट पाते हैं उनको आप पाते हैं आउटपुट डिवाइसेस से। या यदि आप कोई भी इमेज ओपन करते हैं computer में तो आप उसका आउटपुट कहाँ देखेंगे? आप देख सकते हैं मॉनिटर पे। यदि आप प्रोजेक्टर यूज कर रहे हैं तो आप देख सकते हैं प्रोजेक्टर पे। तो आपको यह हेल्प करती है रिजल्ट को एक्सेस करने में या रिजल्ट को एक्सेस करने में या देखने में। तो यह देखिए हमने आउटपुट डिवाइसेस के बारे में एक शॉर्ट डेफिनेशन, इसकी थोड़ी सी और डिटेल देखते हैं। यह सूचना किसी भी भाग तथा सूचना के किसी भी प्रकार जैसे कि ध्वनि, डेटा, मेमोरी, लेआउट, लेआउट यानी हो, होता है आकृति, तो आकृतियां इत्यादि को प्रदर्शित करती हैं। यानी कि आपको जो आपका जो मॉनिटर होता है computer का वो किसी भी लेआउट को प्रदर्शित करता है। जो भी आप देखते हैं डेटा, साउंड, मेमोरी, तो यह उनको प्रदर्शित करती हैं, रिजल्ट और रिजल्ट देती हैं। तो यह देखा हमने आउटपुट डिवाइसेस के बारे में। आगे देखते हैं आउटपुट डिवाइसेस के प्रकार कितने होते हैं। आउटपुट डिवाइसेस के प्रकार होते हैं छह प्रकार होते हैं, छह और भी होते हैं। आउटपुट डिवाइसेस बनती जा रही हैं ऑलमोस्ट। इनमें होती हैं monitor, printer, plotter, projector, sound card और ईयरफोन। इनके बारे में हम एक एक से पढ़ेंगे, एक एक से इन सबको खोलेंगे, सबके बारे में जानेंगे। आपको फिर से रिक्वेस्ट करते हैं आप नोट्स बनाते चलिएगा। तो अब देखते हैं monitor, printer, plotter, projector, sound card और ईयरफोन के बारे में एक एक से देख लेते हैं। मॉनिटर क्या होते हैं उसके बारे में देखते हैं। मॉनिटर एक ऐसा आउटपुट डिवाइस है जो टीवी पर या स्क्रीन पर आउटपुट प्रदर्शित करता है। यानी कि जब भी आप कोई इमेज, कोई वीडियो, कोई भी फाइल खोलते हैं तो वह आपको आउटपुट देती है। मॉनिटर जो होती है वह आपको इमेज शो करती है, वीडियो शो करती है और जो भी आपका डेटा होता है वह उसको शो करती है, यानी कि प्रदर्शित करती है। तो आउटपुट डिवाइस आपको आपकी जो टीवी होती है वह किस काम के लिए ली जाती है? वह ली जाती है किसी भी डेटा को प्रदर्शित करने के लिए।
यह देखा हमने मॉनिटर के बारे में। इसे एक और नाम दिया गया है जिसे कहते हैं हम विजुअल डिस्प्ले यूनिट। इसे एक और नाम से बुलाया जाता है विजुअल डिस्प्ले यूनिट। यदि आपसे पूछा जाए विजुअल डिस्प्ले यूनिट क्या होती है, आपसे घुमा के क्वेश्चन पूछा जा सकता है mains में। यदि आपसे पूछा जाता है विजुअल डिस्प्ले यूनिट क्या होती है, तो आप लिखेंगे कि जब भी हमें कोई भी डेटा आउटपुट, डेटा का आउटपुट लेना होता है या computer किसी भी डेटा को, डेटा का रिजल्ट प्रदर्शित करता है, तो हमें ज़रूरत पड़ती है विजुअल डिस्प्ले यूनिट की, जो कि हमारा होता है मॉनिटर। तो यह देखिए हमने डेफिनेशन और इसका ये दूसरा नाम भी होता है। इसके बारे में देख लेते हैं दोस्तों। इसे तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। तीन टाइप के मॉनिटर होते हैं, मोनोक्रोम, ग्रे स्केल और रंगीन मॉनिटर। मोनोक्रोम यानी कि ब्लैक एंड वाइट टीवी यदि आपने देखी हो, ब्लैक एंड वाइट टीवी, और आपने मोबाइल यूज करते हैं तो आपने ब्लैक एंड वाइट यदि आपने इमेज देखी हो तो अभी आपको समझ में आ जाएगा ब्लैक एंड वाइट टीवी क्या होती है। ग्रे स्केल मिली जुली ही होती है, ब्लैक एंड वाइट टीवी जैसी ही होती है ग्रे स्केल, इसमें ज़्यादा अंतर नहीं होता है। यह पहले आई थी, ग्रे स्केल थोड़ी बाद में आई थी। अब चलती है हमारी कलर मॉनिटर। कलर मॉनिटर यानी कि रंगीन मॉनिटर, जो कि आप सब लोग यूज करते हैं। आजकल सभी लोग रंगीन मॉनिटर को यूज करते हैं। तो जो कलर मॉनिटर होते हैं वह हमारे मोबाइल, लैपटॉप, computer, टीवी, आजकल सभी डिवाइसेस हमारी कलर मॉनिटर्स हैं। और आप मोबाइल को भी मॉनिटर बोलते हैं। आप इतना भी यदि आपसे कभी पूछा जाए कि हमारी जो मोबाइल की डिस्प्ले होती है उसे क्या कहेंगे, उसे कहेंगे मॉनिटर। यानी कि वह आपको शो करवा रहा है, रिजल्ट शो कर रहा है, वो कोई भी डेटा आपको शो करता है तो वह होता है मॉनिटर। अगला देखते हैं दोस्तों, जो कि हमारा है प्रिंटर। प्रिंटर के बारे में देखते हैं, जो कि हमारी एक आउटपुट डिवाइस है। प्रिंटर आउटपुट डिवाइस कैसे होती है? यह जो भी जानकारी होती है वह कागज पर छापती है, यानी कि प्रिंट करती है। जब भी आप कोई प्रिंट करवाते हैं कोई भी डॉक्यूमेंट और उसे प्रिंट किया जाता है, तो जो भी डेटा होता है वह उसे पेपर पे प्रिंट कर देती है। जो भी प्रिंटर होता है वह पेपर पर उसे प्रिंट कर देता है, इसलिए उसे कहा जाता है आउटपुट डिवाइस। यानी कि जो भी हमारा डेटा था computer में उसे प्रिंट कर दिया गया है हार्ड कॉपी पर, हार्ड कॉपी पर, और जो कि हमें रिजल्ट शो करता है। जब जब भी हमें कोई डिवाइस रिजल्ट शो करवाती है, यानी कि आ, कोई भी डिवाइस अगर हमें रिजल्ट देती है या हम उसे देख सकते हैं या उसे वह प्रदर्शित करती है, तो उसे कहते हैं हम आउटपुट डिवाइस। आउटपुट डिवाइस को आप शॉर्ट में ऐसे समझ सकते हैं, आउटपुट डिवाइस का मतलब होता है प्रदर्शित करना। प्रदर्शित करना यानी कि आपको रिजल्ट देना।
तो प्रिंटर हो जाता है हमारा आउटपुट डिवाइस। अगले आउटपुट डिवाइस के बारे में देखते हैं दोस्तों, जो कि होती है हमारी प्लॉटर। प्लॉटर किस लिए किस लिए यूज में ली जाती है? यह ड्राइंग, चार्ट, ग्राफ आदि को प्रिंट करने में ली जाती है। इससे ज़्यादा यूज किया जाता है थ्री डी प्रिंटिंग के लिए। यदि आपने थ्री डी प्रिंटिंग देखी हो तो आप जानते होंगे प्लॉटर का यूज किया जाता है थ्री डी प्रिंटिंग प्रिंट करने में। तो इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं, आ, कुछ शब्दों में देखते हैं। प्लॉटर एक आउटपुट डिवाइस है, इसे चित्र, चार्ट, ग्राफ आदि को प्रिंट किया जा सकता है। इससे ड्राइंग, चार्ट, ग्राफ आदि को प्रिंट किया जा सकता है, जिसे कहते हैं हम प्लॉटर। और इसका ज़्यादा इसका यूज किया जाता है थ्री डी प्रिंटिंग में। सब इसका सबसे ज़्यादा यूज तो थ्री डी प्रिंटिंग में ही किया जाता है। तो आप इसके बारे में डेफिनेशन ये लिख सकते हैं यदि आपसे पूछा जाता है प्लॉटर के बारे में। और आपसे आपको बस याद रखना है, ये भी चीज़ें आपको याद रखनी है कि कौन-कौन सी आउटपुट डिवाइसेस हैं और कौन-कौन सी इनपुट डिवाइसेस हैं। आपको आपसे ये pre में भी पूछा जा सकता है और mains में भी पूछा जा सकता है, तो आपको याद रखनी है। अब पढ़ेंगे हम साउंड कार्ड और स्पीकर के बारे में। साउंड कार्ड और स्पीकर जो होते हैं हमारे वह भी आउटपुट डिवाइसेस होती हैं, क्योंकि यह आपको प्रोवाइड करती हैं किसी भी सॉन्ग को, किसी भी आवाज़ को सुनने के लिए। यदि आप कोई भी वॉइस सुनते हैं कोई भी स्पीकर से, कोई भी साउंड से, कोई भी साउंड सुनते हैं यदि आप कोई भी स्पीकर से, तो आप यूँ समझिए कि आपको रिजल्ट दिया जा रहा है, यानी कि आपको रिजल्ट दिया जाता है कि आप इसे सुन रहे हैं, जो कि जैसे कोई सॉन्ग प्ले किया जाता है, कोई सॉन्ग चल रहा है और उसे आप सुनते हैं, तो वो एक रिजल्ट है जो आप सुन के प्राप्त कर रहे हैं। यदि आप प्राप्त कर रहे हैं किसी भी माध्यम से, सुनना, देखना, तो यह होती है हमारी आउटपुट डिवाइसेस। इसके बारे में डेफिनेशन देख लेते हैं। साउंड कार्ड एक विस्तारक एक्सपेंशन बोर्ड होता है, जिसका प्रयोग साउंड को संपादित संपादित यानी ट्रांसैक्टेड करने में या आउटपुट देने में मदद करता है। तो साउंड कार्ड यह हमारा आउटपुट देने के लिए मदद करता है। यह देखिए हमने डेफिनेशन, यही स्पीकर की डेफिनेशन है। साउंड कार्ड और स्पीकर की डेफिनेशन एक ही है। इसके बारे में आप लिख सकते हैं यदि आपसे पूछा जाता है साउंड कार्ड और स्पीकर के बारे में। तो यह हमारी डेफिनेशन हो गई। आगे देखते हैं दोस्तों, हम आप पढ़ेंगे प्रोजेक्टर के बारे में। प्रोजेक्टर हमारा एक आउटपुट डिवाइस है, आपको याद रखना है प्रोजेक्टर हमारी एक आउटपुट डिवाइस है। यह क्यों काम में लिया जाता है? यह लिया जाता है किसी भी इमेज, वीडियो या किसी भी डेटा को स्क्रीन पर शो करने के लिए। यदि आप किसी भी डेटा, इमेज, वीडियो को प्रदर्शित करवाते हैं प्रोजेक्टर से और वह प्रोजेक्ट करता है तो उसे कहते हैं प्रोजेक्टर आउटपुट डिवाइस। यानी कि प्रोजेक्टर जो होता है वह होता है हमारा आउटपुट डिवाइस। तो प्रोजेक्टर का यूज क्या होता है यह हमने देखा, इसकी डेफिनेशन क्या होती है ये आप लिख सकते हैं। यह हमारी डेफिनेशन हो गई, इसे आप लिख सकते हैं जब भी आपसे पूछा जाता है कि प्रोजेक्टर क्या होता है। यह देखिए हमने आउटपुट डिवाइसेस दोस्तों जो कि हमने देखी, एक एक से देख लेते हैं फिर से। हमने मॉनिटर देखा, प्रिंटर देखा, प्लॉटर के बारे में देखा, प्रोजेक्टर, साउंड कार्ड और ईयरफोन। ईयरफोन भी आपका साउंड कार्ड ही होता है, इसलिए हमने इसे अलग से डिवाइड नहीं किया, दोनों एक ही होते हैं। तो यह हमने देखी आउटपुट डिवाइसेस, हमने पहले देखी इनपुट डिवाइसेस, यह हो गई हमारी इनपुट आउटपुट डिवाइसेस। इनको हम रिवीजन कर लेते हैं जो भी हमने पढ़ा हुआ है। आउटपुट डिवाइसेस क्या होती हैं? वह उपकरण जिनके द्वारा computer से प्राप्त परिणामों को प्राप्त किया जाता है, आउटपुट डिवाइसेस कहलाती हैं। जब भी हम किसी रिजल्ट को प्राप्त करते हैं, उसे जिनके माध्यम से प्राप्त करते हैं उन्हें कहते हैं आउटपुट डिवाइसेस। प्रिंटर एक सॉफ्ट कॉपी को हार्ड कॉपी में परिवर्तित करता है, इसलिए इसे भी आउटपुट डिवाइस कहते हैं। प्लॉटर भी यही काम करता है, किसी भी चार्ट, ग्राफ या चित्र को प्रिंट करता है, इसे भी आउटपुट डिवाइस कहते हैं। और प्रोजेक्टर यह इमेज, वीडियो या किसी भी डेटा को शो करता है, प्रदर्शित करता है, इसलिए इसे, इसे भी हम आउटपुट डिवाइस कहते हैं। दोस्तों यदि आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो Like करें, कमेंट करें और इसे अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपका सपोर्ट ही हमें मोटिवेट करता है आगे की वीडियो बनाने में। यदि हमें अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है तो हम और भी अच्छी वीडियो बनाएंगे, इस लेक्चर सीरीज को हम complete करेंगे। तो आपसे अनुरोध है आप इसे Like करें, अपना इसे प्यार दें इस वीडियो को, हमारे चैनल को Subscribe कर लें और अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ इसे शेयर करें। फीडबैक फॉर्म आप कमेंट दे सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं यदि आप कोई सुझाव देना चाहते हैं। यदि आपको यह वीडियो पसंद आती है तो आप बता सकते हैं। कोई भी क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं कोई भी question. Feedback form, feedback form जरूर भरिएगा। फीडबैक फॉर्म यानी कि आप कमेंट जरूर कीजिएगा आपको यह वीडियो कैसी लगी और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you for watching this दोस्तों, have a good day.